प्लीज सब्सक्राइब और डोंट फगेट तो प्रेस बेल आइकन तो गेट नोटिफाइड वेनेवर वी अप्लोड अन्यू वीडियो से पहले उन्होंने बीजेपी अध्यक्ष अमिच्छा पर हमला करते हुए उनके हिंदू होने पर ही सवाल खड़ा कर दिया सिद्धरमया ने अमिच्छा को सामने आकर अपना धर्म बताने की चुनोती दी लेकिन सीम के बयान पर बीजेपी भलक गई केंद्रिय मंत्री प्रकाश जावडेकर ने सिद्धरमया पर गलत बयानी का आरोप लगाया सिद्धरमया डर गया है उनके चेहरे से साफ जलक रहा है अमिच्छा जी पर अहिंदू होने का आरोप लगाया बीजेपी ने दावा किया कि करनाटक चुनाव में कॉंग्रेस को लोगों का समर्थन नहीं मिल रहा है केंद्र सरकार यूपी की 17 पिछड़ी जातियों को नुसों चुछ जाती में शामिल करने की तरियारी नहीं है मुंबई में मिट्रो ट्रेन के काम पर अब बॉम्बे हाईकोड ने सकत रुखपना लिया है आवास फांडेशन नाम के एक ऍंजीओ ने हाईकोड को शिकायत दे कर मैτ्रो के निर्माण के दौरान हो रहे है शोर के शिकायत किया NGO ने कोर्ट में दी याचिका में दावा किया है कि मुंबई के चर्च गेट पर मेट्रो स्टेशन के निर्माण में 99 डिसिबल से 110 डिसिबल के बीच शोर हो रहा है कफ परेड पेड्रो स्टेशन के निर्माण के दौरान गरीब 92 डिसिबल तक शोर हो रहा है और माहिम मेट्रो स्टेशन पर निर्मान के दौरान एक सोचे डेसिबल से भी ज्यादा शोर हो रहा है यह वो स्टेशन है जहां बड़ी बड़ी मशीनों के जरीए सुरंग की खुधाई का काम किया जा रहा है एंजियों ने याचिका देकर मांग की है कि शहर में शोर से जुड़े मौजूदा खानूनों को सकती से लागू किया जाए नियमों के मताबिक रहाइशी इलाकों में दिन के वक्त 55 डेसिबल और रात के वक्त 45 डेसिबल तक शोर हो सकता है बाजार या किसी और कमर्शिल जगह पर दिन के वक्त 65 डेसिबल और रात के वक्त 55 डेसिबल तक शोर हो सकता है तो उद्योगों के लिए बने इंडिस्ट्रिल जोन में दिन के वक्त 75 डेसिबल और रात के वक्त 70 डेसिबल तक आवाज ही खानून के दाएरे में है यानि मेट्रो साइट पर हो रहे शोर से जुड़े एंजियो के आंकडे अगर सही माने जाएं तो नियमों का उलंगन हो रहा है इसलिए याचिका पर सुनवाई करते हुए हाई कोट ने आदेश दिया है कि मुंबई पुलिस मेट्रो के निर्माण में होने वाले शोर की जांच करे और तीनों जगों पर होने वाले शोर को शोर की पूरी रिपोर्ट हाई को दे हाई कोट ने सक्त किप्णी करते हुए ये भी कहा कि निर्मान भले ही मेट्रों के लिए हुरा हो कानून में रियायत नहीं दी जा सकती यौन जोशन के आरूप में जोदपुर जेल में बंदा आसराम के मामले में 25 अपरेल को फैसला आने वाला है आसराम के समर्दकों को रोकने के लिए पुलिस ने वहनों की तलाशी अप्यान का पैसला लिया है साथ ही पाल रोड पर आसराम के आश्रम के आसपास भी सुरक्षा बढ़ा दी गई है चतीजगड की राजधानी रायपुर के एक नामी स्कूल के वाइस प्रिंसिपल मीडिया के सामने आकर सफाई देने ले आरोफ है कि स्कूल में पढ़ने वाली पहली क्लास की मासून के सकाथ साथ स्कूल के टौलेट में रेप किया गया जिसकी शिकायत पीडित परिजनों ने पुलिस से की, जिसके बाद स्कूल प्रशासन में हरकम्प मच गया बच्ची के रेप का आरोप स्कूल के ही एक चातर पर लगा पीडित परिवार का आरोप है कि 18 अपरेल को उनकी बच्ची का रेप किया गए जिसकी शिकायद बच्ची ने घर आने के बाद की दावा है कि परिजानों को बच्ची के कपड़े भी गायब मिले पुलिस की टीम और महिला थाना पुरमादी जाच में लगे हुए जिस बच्ची के साथ ये घटना हुई उसे हाल ही में सकूल में दाखला मिला था आरोप है कि घटना के दिन बच्ची का स्कूल में पहला दिन था लेकिन स्कूल प्रशासन ने रेप के आरोपों से साफ इंकार कर दिया और स्कूल में बच्चों की सुरक्षा के लिए कड़े इंतजाम का दावा किया गया पुलिस बच्ची का मेडिकल टेस्ट करवा कर चांच में जुड़ गई हर्याणा के बिवाली में एक ये दिश्चा केंदर में कम्प्यूटर आपरेचर का काम एक SDM अधिकारी करते दिखे हर्याणा में कम्प्यूटर आपरेचर हर्याणा पर है और इसलिए SDM ने खुद कम्प्यूटर आपरेचर का काम किया ताकि हर्याणा को ये पेगांद दिया जा सके कि उनके काम पर ना आने से सरकारी कामकाच पर खास असर नहीं पड़ा SDM सतीश सैनी ने न सर्फ कम्प्यूटर आपरेचर का काम किया बलकि खुद वहनों का रेजिस्ट्रिशन भी किया ऑपरेटरों के हर्ताल की वचे से ये दिशा केंद्रों के कामकाच पर असर पड़ा इसलिए प्रशासन ने उनके जगह नए लड़के लड़कियों को काम पर लगाया है लेकिन उन में से ज्यादतार प्रशिक्षित नहीं है इसलिए सज्जेम ने दिन का काम निप्टाने के साथ ही नए लड़के लड़कियों को कम्प्यूटर आपरेचर के काम का प्रशिक्षिन भी दिया महाभारत युग में इंटरनेट की सुविधा का दावा करने वाले तृप्रप्रा के मुख्यमंत्री बिपलव कुमार देव एक बार फिर अपने बयान पर कायम दिख्थे तो हमने यही कि अबूसर में ऐसा कोई टेक्निक थी वो इंटरनेट की जैसा ही थी तो नहीं तो कैसे बता सकता है और वो प्रमानित हो गया लाखों साल पहले इस गरंत में जो लिखा हुआ था वो आज जाके वो हो चुकी है अबूसर ने पांच मई को शादी करने के लिए तालोजुर जशेल पुशासिम से जास्त मागी है ज्यृल पुटपुशासिम को लिख अपने आवेदन में अबूसर ने अपने आवेदन में लिखा है कि वो अपनी होने वाली पत्नी कॉशर बहार से शादी के बाद कुछ दिन मुम्रा में बताना चाहता है। जिसके बाद अदालत ने राज्य चुनाव आयोग को नामांकन के लिए भी नई तारीख का एलान करने का आदेश दिया। लेकिन बाद में आयोग ने इस आदेश को वापस ले लिया। हाला कि कोर्ट के आदेश के बाद भी लिफ्ट ने नामांकन के दौरान सुरक्षा के मसले को लेकर चिंता जताई और इस मांग को आयोग के सामने रखने का एलान किया। अदालत के इस फैसले से पहले बंगाल में पंचाय चुनाव के नामांगन के दौरान कई जगा बीजेपी और टीमसी में ज़ड़त की कटनाएं सामने आई थी। इन में कुछ लोगों को जान भी कवानी पड़ी थी। से लापता थी। हाला कि पुलिस मामले की जांच में जुट गई है लेकिन आशंका है कि बच्ची का रेप करने के बाद किसी ने उसके हत्या कर दी। सुप्रीम कोट की फटकार के बाद हर्याना ने दिल्ली को पानी की सप्लाई शुरू कर दी। दिल्ली और हर्याना के बीच पानी के बटवारे से जुड़ा विवाद सुप्रीम कोट में है और गुरवार को सुप्रीम कोट ने इस मामले में हर्याना को कड़ी फटकार लगाई थी। सुनवाई खत्मोंने के कुछी घंटे बाद हर्याना ने दिल्ली के लिए पानी चोड़ना शुरू करती है। हाला कि ये साफ नहीं है कि हर्याना फिलहाल दिल्ली को कितना पानी दे रहा है। दिल्ली सरकार का दावा है कि दोनों राज्यों में हुए समझोते के मताबिक हर्याना से रोज 4500 क्यूसेक पानी दिल्ली को मिलना चाहिए जबकि हर्याना सरकार फिलाल 330 क्यूसेक पानी ही रोज दिल्ली को दे रही हर्याणा में दिल्ली से पानी की सप्लाई कम होने की वज़े से दिल्ली के कई लाखों में पानी की सप्लाई पर बुरा असर पड़ा कम पानी से जुड़ी समस्याओं का सामना दिल्ली के तक्रीमन 20 लाक लोग पिछले करीब दो महीने से कर रहे गर्मी मढ़ने की वज़े से पानी की मांग भी बढ़ रही है इसलिए समस्या और भी ज़्यादा कम भी रो गई तो दिल्ली के पानी में अमोनिया की मातरा बढ़ने के पीछे भी पानी की कम सप्लाई को ही माना जा रहा है दिल्ली के पास यूपी के ग्रेटर नोयडा में एक मैदान में कुछ पुलिस वाले चानमीन करते दिखाई ये लोग नौवी के एक चातर के अपरहनों हत्या के मामले में जांस करते हुए यहां पहुँचे जिसके कतल का आरोप उसके अपने दोस्तों पर लगा जिने पुलिस ने गिरफ़तार कर लिया पकड़े गए आरोपियों की निशान देही पर पुलिस ने मारे गए चातर का शव ग्रेटर नोयडा के जंगल से बरामत किया अरोपे के खर्ज चुकाने के लिए मारे गए चातर के तीन दोस्तों ने एक साजिश रची और उस साज़िश के तहट पहले आयूश का अपरहन किया लेकिन जब आयूश ने अपने घर फोन करने और पैसे मांगने से इंकार कर दिया तो उसके दोस्तों ने पत्थर से कुचल कर उसके हत्या कर दी जानकारी के मताबिक मारा गया चातर 16 अपरहल से लापता था जिसकी शिकायत उसके घरवालों ने पुलीस से भी की थी जिसकी शिए भी कर दोस्तों है